मैं हूं भाई जीतू और तुम सब देख रहे हो Jeetu Beats. भाई लोगों सबसे पहले होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और आज की वीडियो में भाई लोगों हम टेस्टिंग करने वाले हैं इस माइक्रोफोन की। और भाई ये जो है ये है एक Dynamic Microphone. देखो इसका जो दिख रहा है ना तुमको हिसाब किताब, ये पॉडकास्ट वाले माइक्रोफोन से जुड़ता मिलता जुलता सा है। मैंने मेरे को एक पॉडकास्ट वाला माइक्रोफोन चाहिए था, तो मैं अमेजोन पे चेक कर रहा था कि भाई कौन सा माइक्रोफोन हो जो कि उस माइक्रोफोन से मिलता हो, यानी कि श्योर एस एम सेवन बी से। लेकिन भाई श्योर वाला जो माइक्रोफोन है जो तुम बहुत सारे पॉडकास्ट करने वालों के पास देखते होगे, वो बहुत महंगा भाई, चालीस हज़ार से ऊपर वो माइक्रोफोन पड़ जाता है। इतना महंगा नहीं चाहिए था, बजट माइक्रोफोन टेस्ट करना था मेरे को, जिसको मैं टेस्ट करके तुमको दिखा सकूं कि क्या वो माइक्रोफोन अच्छी साउंड क्वालिटी प्रोड्यूस कर सकता है। और दूसरा उसी माइक्रोफोन को मैं ट्यूटोरियल रिकॉर्ड करने में काम में ले सकूं, क्योंकि दिखने में जो है ना ये वाले माइक्रोफोन अच्छे लगते हैं वीडियो में। तो भाई आज मैंने ये माइक्रोफोन मंगाया है और इसकी हम करेंगे टेस्टिंग। ये है Dynamic Microphone और स्पेसिफिकली मैं टेस्टिंग क्या करना चाहता हूं, मैं टेस्टिंग करना चाहता हूं इसकी इस condenser microphone के साथ में। ये जो माइक्रोफोन दिख रहा है तुमको, जो कि फोकस कर ले मेरा फोन तो ठीक रहेगा, हाँ ये है Audio Technica eighty twenty twenty और ये है condenser microphone. लेकिन condenser microphone के साथ में बहुत बड़ी समस्या ये है मेरे भाइयों की जो कमरा जो है जिसमें रिकॉर्डिंग कर रहे हो वो ट्रीटेड होना चाहिए, अकाउस्टिक ट्रीटमेंट उसमें किया हुआ होना चाहिए। लेकिन ये कमरा जो देख रहे हो पूरा खाली पड़ा है, तो ऐसे कमरों में condenser microphone बिल्कुल भी बिल्कुल भी काम नहीं आएंगे। तो वहां पे काम क्या आएगा, वहां पे काम आएगा ये Dynamic Microphone. तो आज टेस्टिंग करेंगे भाई Audio Technica eighty twenty twenty versus ये जो है audio array का Dynamic Microphone, दोनों की साउंड क्वालिटी टेस्ट करेंगे, कौन सा ज्यादा अच्छा काम करता है बिना ट्रीट किए हुए एकदम खाली पड़े हुए बड़े सारे कमरे में, अगर उसमें रिकॉर्ड करना चाहो तुम तो। और दूसरा मैं टेस्ट करूंगा थोड़ा वो ट्रीटमेंट किया हुआ एक कमरा है जिसमें कुछ कम्बल वम्बल टांगी हुई है, उसमें कि उसमें कौन सा अच्छा परफॉर्म करता है। क्योंकि भाई जो अकाउस्टिक ट्रीटमेंट जो होता है ना, उसके लिए तुमको लगाने पड़ते हैं रॉक वूल के पैनल और अकाउस्टिक पैनल बहुत महंगे पड़ते हैं भाई, बहुत खर्चा आता है उसमें। तो वो खर्चा बचा सकते हो क्या Dynamic Microphone लेके, तो उसी को देखेंगे, दोनों से ऑडियो रिकॉर्ड करेंगे और फिर देखेंगे कौन सा ज़्यादा क्लियर ऑडियो रिकॉर्ड कर रहा है, कौन सा कम एको रिकॉर्ड कर रहा है, क्योंकि इस कमरे में बहुत ज़्यादा एको है। और उसके बाद में एक रैप रिकॉर्ड करेंगे, रैप रिकॉर्ड करके दोनों का मैं तुमको अनएडिटेड वर्जन सुनाऊंगा और उसके साथ मैं एडिट करके भी सुनाऊंगा और डाउनलोड भी दूंगा भाई, लिंक नीचे दोनों का सेम ऑडियो दोनों माइक्रोफोन से रिकॉर्ड की हुई डाउनलोड का लिंक दूंगा, तुम डाउनलोड करना, खुद देखना तुम्हें कौन सी अच्छी लगती है, इस माइक्रोफोन की अच्छी लगती है ये मंगाना, इसकी लगती है ये मंगाना, क्योंकि तुम्हारे पैसे जो है भाई खराब नहीं होने चाहिए। तुम अगर एक अनट्रीटेड रूम में रिकॉर्ड करना चाहते हो तो वहां पे तो भाई Dynamic Microphone ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि एक तो ये नॉइज़ कम रिकॉर्ड करता है, मतलब आसपास में तुम्हारे शोर शराबा है, क्योंकि बहुत सारे मेरे भाई जो है मेरे को पता है होम स्टूडियो काम में लेते हैं, सारे काम अपने घर से करते हैं। और भाई घर से काम करने में सबसे बड़ी समस्या ये है कि जो है आसपास के शोर शराबे को हम कंट्रोल नहीं कर सकते, और दूसरा अपने कमरे के अकाउस्टिक ट्रीटमेंट को भी हम इतना अच्छा नहीं कर सकते जितना इस स्टूडियो में होता है। तो अगर बहुत बढ़िया तरीके से ट्रीट किया हुआ स्टूडियो तो वहां पे तो condenser microphone एकदम मस्त काम करेगा, कोई दिक्कत नहीं है, कोई डाउट नहीं है। लेकिन ट्रीट नहीं किया हुआ अच्छी तरीके से तो वहां पर Dynamic Microphone की ओर जाना चाहिए। और भाई इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा तुमको, तो जाके अमेजोन पे देखना चाहो देख सकते हो। ये मैं मंगाया था, मेरे को यही जो मॉडल है अच्छा लगा, श्योर एस एम सेवन बी से थोड़ा मिलता हुआ मॉडल है। तो अभी मैंने इसको यूएसबी से कनेक्ट किया हुआ है। सबसे पहले बता दो तुमको, इस माइक्रोफोन में देखो भाई दो तरीके के कनेक्शन दिए हुए हैं जो कि आठ हज़ार रुपये में नहीं मिलते। एक तो यूएसबी कनेक्शन दिया हुआ, डायरेक्ट यूएसबी से कनेक्ट कर सकते हो, कोई ऑडियो इंटरफेस की जरूरत नहीं है। और दूसरा एक्सएलआर कनेक्शन भी दिया हुआ भाई, ऑडियो इंटरफेस के थ्रू भी कनेक्ट कर सकते हो इसको। और इस माइक्रोफोन में अगर यूएसबी से कनेक्ट करोगे तो देखो माइक्रोफोन पे ही जो है तुम्हारे को दो तीन कंट्रोल मिलेंगे, और वो कंट्रोल तभी चालू होते हैं जब ये यूएसबी से कनेक्ट किया हुआ रहेगा। एक्सएलआर से यानी कि ऑडियो इंटरफेस के थ्रू कनेक्ट किया हुआ रहेगा तो ये कंट्रोल चालू नहीं होंगे। अभी जो मेरी आवाज़ सुन रहे हो वो किससे सुन रहे हो, यूएसबी कनेक्शन के थ्रू। अभी मैं इसको एक्सएलआर से कनेक्ट करने वाला हूँ क्योंकि जो ये एटी ट्वेंटी ट्वेंटी है Audio Technica का, ये माइक्रोफोन भी नौ साढ़े नौ हज़ार रुपये का आता है, और ये जो audio array का माइक्रोफोन है ये आठ हज़ार रुपये का आता है। दोनों लगभग लगभग सेम प्राइस के, Audio Technica थोड़ा महंगा है। Audio Technica में सिर्फ और सिर्फ तुमको एक्सएलआर कनेक्शन मिलेगा, यानी इसके साथ ऑडियो इंटरफेस चाहिए भाई, बिना ऑडियो इंटरफेस काम में नहीं ले सकते। लेकिन इसमें एक्सएलआर प्लस यूएसबी दोनों मिलता है, तो ऑडियो इंटरफेस तुम्हारे पास है, बहुत बढ़िया बात है। नहीं है तो भाई यूएसबी से भी काम में ले सकते हो। और मैंने एक बजट ऑडियो इंटरफेस भी ऑर्डर किया है, उसका भी जल्दी रिव्यू करने वाला हूं मैं। बहुत ही सस्ता पड़ा भाई मेरे को, इतना सस्ता कैसे मिल गया मुझे नहीं पता, तो टेस्ट करके देखेंगे कि क्या सस्ता अच्छा भी है या नहीं है। तो भाई अब हम करते हैं टेस्टिंग Audio Technica eighty twenty twenty के साथ में इस audio array के माइक्रोफोन को, और मैं इस यूएसबी से हटा देता हूं इसको, और मैं करता हूं इसको एक्सएलआर से कनेक्ट, और फिर हम करते हैं कुछ रिकॉर्डिंग इस अनट्रीटेड रूम में, और फिर करेंगे थोड़े से ट्रीटेड रूम में रिकॉर्डिंग, और सबकी रिकॉर्डिंग मैं लिंक जो है नीचे दे दूंगा डाउनलोड करने का, ताकि तुम खुद डाउनलोड करके अपने अपने लैपटॉप या फिर अपने अपने सॉफ्टवेयर में डाल के सुन सको और उनको एडिट करके चेक कर सको कि कितनी साउंड क्वालिटी तुम उनसे निकाल सकते हो, ताकि तुम अपना एक डिसीजन ले सको और एक बढ़िया माइक्रोफोन भाई लोगों खरीद सको। तो भाई लोगों चलो करते हैं आज की वीडियो को अभी। तो भाई लोग कनेक्ट हो चुके हैं दोनों माइक्रोफोन, इधर है audio array का Dynamic Microphone, इधर है Audio Technica eighty twenty twenty condenser microphone. और अभी जो है मैं ऑडियो स्विच करके तुमको सुनाता हूं कि कैसे तुमको सुनाई देती है, क्योंकि अभी मुझे तो पता नहीं चलेगा क्योंकि मैं नहीं सुन रहा हूं, मैं सिर्फ सुना रहा हूं तुमको। तो अभी जो भाई लोग ऑडियो सुन रहे हो ना वो आ रही है Audio Technica eighty twenty twenty से। तो देखो भाई कैसी ऑडियो आ रही है, कितना एको आ रहा है, मैं बोलता रहूंगा क्योंकि बोलने से तुम्हें समझ में आएगा कि कितना जो है कार्यक्रम अच्छा चल रहा है, कितना कार्यक्रम बुरा चल रहा है। और अभी जो मैंने ऑडियो स्विच कर दी वो कर दी है मैंने audio array के Dynamic Microphone पे। तो अब देखो कितना फर्क पड़ा ऑडियो क्वालिटी में। जो भी ऑडियो तुम सुन रहे हो अभी अनएडिटेड है भाई, अभी अनएडिटेड है, बिल्कुल भी एडिटिंग मैं नहीं कर रहा हूँ। बस थोड़ी सी वॉल्यूम मैंने बढ़ाई क्योंकि वॉल्यूम बढ़ाऊंगा तभी तो तुम्हें सुनाई देगी, और बाकी कोई ईक्यू कंप्रेसर कुछ भी मैंने नहीं लगाया। तो audio array से आ रही है ये आवाज, और अभी जो आवाज वापस से मैंने स्विच कर दी है Audio Technica eighty twenty twenty की तरफ। तो कितना भाई रूम में एको तुमको सुनाई दे रहा है Audio Technica eighty twenty twenty से। ध्यान से कान में ईयरफोन लगा के, हेडफोन लगा के, जो भी लगाओ, जिधर खोपचे में जाओ उधर जाके सुनो, लेकिन सुनो ध्यान से क्योंकि तुम्हें पता चलना चाहिए कि कितना फर्क पड़ता है Dynamic Microphone से और कितना फर्क पड़ता है condenser microphone से। स्विच करते हैं वापस से audio array की ओर। तो audio array में स्विच हो चुके हैं और अब देखो भाई कितना है तुमको रूम इको सुनाई दे रहा है।
मैं सेम लेवल से सेम वॉल्यूम से बोल रहा हूँ तो तुम्हें पता चल रहा होगा, तुम्हें थोड़ा थोड़ा आभास हो रहा होगा कि भाई कितना कौन सा माइक्रोफोन कितना अच्छा काम कर रहा है, कितना बुरा काम कर रहा है रूम एको को कम करने में। और भाई अब जो है, अब जो है मैंने चाय पी ली है और हम जो है रैप की प्रस्तुति देंगे। Audio Technica I T 2020, audio array दोनों साथ में रिकॉर्ड कर रहे हैं। बेरिंजर का जो है मैंने ऑडियो इंटरफेस लगाया हुआ है यू फोर या U M C two zero two H D, और जो मैंने एकदम बजट ऑडियो इंटरफेस मंगाया उसका रिव्यू करेंगे, उसका एक अलग से वीडियो आएगी तो उसका रिव्यू आगे करने वाले हैं। लेकिन अभी जो मैं रैप प्रस्तुति दूंगा, ये रूम बिल्कुल बहुत बड़ा रूम है भाई और इसमें बिल्कुल भी अकाउटिक, अकाउस्टिक ट्रीटमेंट नहीं किया हुआ है, तो वहाँ पे तुम्हें अब पता चल जाएगा कि कौन सा माइक्रोफोन कैसा काम करता है। तो चलो मैं जल्दी से तुमको जो है रैप की प्रस्तुति देता हूँ, एक जो मेरा खुद का लिखा हुआ रैप है, और मैं बीच-बीच में जो है स्विच करता रहूँगा माइक्रोफोन। मुझे नहीं पता चल रहा है अभी, मैं सिर्फ रिकॉर्ड करने वाला हूँ और मैं स्विच करने वाला हूँ। नाम लिखा हुआ आएगा कौन सा माइक्रोफोन चल रहा है, उसका नाम लिखा हुआ आएगा तुम्हारे पास में। तो चलो जल्दी से रिकॉर्ड करते हैं और मैं स्विच करता रहूँगा। नाम जो है ऊपर तुम्हें लिखा हुआ दिखाई देगा कौन से माइक्रोफोन से ऑडियो तुम सुन रहे हो, और वो बदलती रहेगी बीच बीच में ताकि तुम्हें डिफरेंस जो है वो पता चले। तो चलो एक रैप की प्रस्तुति जो है वो जल्दी से दे ली जाए। तो चलो भाई देते हैं। दुनिया के इस संसार में घर बार में पड़ के हो गया था थोड़ा लाचार में, ना कर पा रहा था जिससे करता प्यार में, तैयार न था कोई करने को रोजगार में। उन रिश्तेदारों को देना चाहता हूँ आभार में, जिन्होंने दिए मुझे ताने, क्यों बनाता है तू गाने, क्यों नहीं जाता है कमाने, छोड़ बहाना बनाने जाके पैसा कमा ले थोड़ा, घर में बेकार पड़ा कुछ दिन ना चलेगा जो रैप का बुखार चढ़ा। क्यों तुम्हारे जो मन में आए वो मैं क्यों करूं, सारी जिंदगी तिल तिल कर क्यों मरूं, प्रयास बिना परिणाम से क्यों मैं डरूं, सपनों को मेरे लगा पंख उड़ान भरूं, जो भी है करना वो करना है आज, करता हूं जो उस पे करता हूं नाज, लिखने का मेरा बस यही है राज, लिखता हूं जो है वो दिल की आवाज, दिल की आवाज मेरे दिल में दबी थी, आज है गीत जो शब्द कभी थी, मिडिल क्लास की सोच यही थी, सपना था दिल में हकीकत नहीं थी, हकीकत हकीकत बनाई उसी को, डरता था जो कहना पाता किसी को, आज इस गीत में सब कुछ कहा है, जलो या तुम या फिर तुमको खुशी हो, मैं इस तरह ही लिखता रहूंगा, जलते रहो तुम मैं बिकता रहूंगा, राहों पे डालोगे कांटे तुम जितने, मंजिल पे मैं यूं ही बढ़ता रहूंगा, मंजिल ये मेरी आसान नहीं है, हेटर्स पे मेरा कोई ध्यान नहीं है, जड़ जमीनी साखे आसमानी, इसका कोई अभिमान नहीं है। तो भाई लोगों ये थी अपनी रैप, तुम सुनते रहे। मैंने, आ, माइक्रोफोन बीच बीच में स्विच किया, कौन से माइक्रोफोन से तुमको अच्छी लगी कमेंट करके जरूर मेरे को बताना नीचे। और भाई ये था अपने अनट्रीटेड रूम में सारा इसका रिव्यू। अभी यही सारा काम हम करेंगे, थोड़ा सा एक ट्रीटेड रूम है उसमें, तो फिर तुमको पता चलेगा डिफरेंस कि भाई अनट्रीटेड में कौन सा अच्छा काम कर रहा है और ट्रीटेड में कौन सा अच्छा काम कर रहा है। एडिट बिल्कुल भी मैंने किसी भी ऑडियो को नहीं किया है ताकि तुम्हें एकदम बढ़िया तरीके से समझ में आ सके। और ये जो ऑडियो फाइल है इस अनट्रीटेड रूम की और ट्रीटेड रूम की, दोनों माइक्रोफोन की मैं नाम से तुमको अवेलेबल कराऊंगा। डाउनलोड लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दूंगा, डाउनलोड करना आराम से अपने हिसाब से चेक वेक करना और फिर डिसीजन लेना कि ये माइक्रोफोन तुम्हारे लिए सही रहेगा या फिर नहीं रहेगा।
मेरे को अच्छा लगा क्योंकि मेरे रिक्वायरमेंट पे भाई एकदम फुलफिल करता है। तो चलो चलते हैं थोड़े से कम्बल वम्बल टांगे हुए कमरे में और देखते हैं भाई वहां पे कैसा परफॉर्मेंस आता है। आ जाओ। तो भाई लोग आ गए थोड़े से ट्रीटेड रूम में जिसमें कंबल वम्बल टंगी हुई है और इतना ज्यादा एको यहाँ पे नहीं सुनाई दे रहा होगा, तो आवाज में बहुत डिफरेंस तुमको सुनाई दे रहा होगा। और अभी जो आवाज आ रही है वो आ रही है audio array से, और भाई मैं audio array से अब स्विच करने वाला हूँ audio technica पे। तो कर दूं क्या स्विच भाई, कर दूं क्या बताओ ना तुम, जल्दी से कर दूं। कर दिया भाई मैंने स्विच, अभी audio technica से आवाज आ रही है। तो अभी देखो ट्रीटेड रूम में जो है audio array audio technica के बीच में कितना डिफरेंस आता है वो भाई तुमको समझ में आ रहा होगा, नहीं आ रहा तो समझो यार, समझने की कोशिश करो तुम, क्योंकि मैं समझाना चाहता हूं तुमको भाई कि तुम पैसा खर्च करो उससे पहले सुन लो अपने खुद यार, अपने पास खुद खुद कानों में लगा के ईयरफोन ईयरफोन जो भी तुम सुनना चाहो सुन सकते हो। और यूट्यूब पे तुम्हें लगता है कंप्रेस हो जाती है ऑडियो, ठीक से नहीं सुनाती, तो मैं डाउनलोड लिंक मैंने दिया नीचे, ट्रीटेड रूम का भी अनट्रीटेड रूम का भी, दोनों को डाउनलोड करना, अपने सॉफ्टवेयर में डालना, वहां से सुनना, अच्छी तरीके से एडिट वेडिट करके देखना, तुमको जो अच्छा लगे ना भाई वो खरीदना, क्योंकि it's about your money भाई। पैसा तुमको जो ना, पैसा बहुत जरूरी होता है। Dynamic Microphone मेरे ख्याल से जहां पे ट्रीटेड तुम्हारे पास रूम नहीं है वहां पे ज्यादा अच्छा जो है परफॉर्म करेगा। तो अभी जो है audio technica से आवाज आ रही थी देर से, अब मैं स्विच करता हूं audio array पे। तो भाई अब audio array पे स्विच हो चुके हैं। तो अचानक से स्विच करने से जो होता है ना भाई वो ये होता है कि तुमको पता चलता है कि भाई कैसा माइक्रोफोन रिस्पॉन्स दे रहा है, कैसा माइक्रोफोन में रिस्पॉन्स रिस्पॉन्स आ रहा है, और कैसी जो है वो आ रही है, क्या बोलते हैं, आसपास के सराउंडिंग की नॉइज कैसी आ रही है। वैसे नॉइज मैंने तुमको सुनाई थी नहीं सुनाई थी, मैं एक बार चुप होता हूँ, एकदम चुप होता हूँ, और तुम सुनना कि कौन सा माइक्रोफोन कितनी नॉइज रिकॉर्ड कर रहा है। सबसे पहले audio array में चुप होऊंगा मैं, और फिर मैं audio technica में स्विच करूंगा, बोल दूंगा बीच में तो तुम समझ जाना। अभी मैं चुप होता हूं। और अब भाई स्विच कर रहे हैं audio technica पे। क्योंकि अभी मैं बैठा हूँ फार्म हाउस में और भाई खड़ा कर रखा है मैंने, खुल खोल रखी है खिड़की और पीछे चिड़ी विड़ी बहुत चहक रही है, तो वो आवाज़ तुम्हें सुनाई दी मुझे पता नहीं। अभी audio technica से आवाज़ आ रही है तो ये समझ जाना तुम। और भाई लोग अब जो हम वो रैप की प्रस्तुति फिर से देंगे और मैं बीच बीच में स्विच करता रहूंगा, ऊपर नाम लिखता रहूंगा कौन से माइक्रोफोन से तुम मेरी आवाज़ सुन रहे हो, और उसके बाद तुम अब सुन सकते हो, अपना हिसाब लगा सकते हो कि रैप सॉन्ग तुम्हें लेना। और फिर मैं गाना भी तुमको गा के सुना दूंगा। रैप सॉन्ग तो दोनों मैंने ट्रीटेड और अनट्रीटेड, अब अनट्रीटेड में भी गाऊंगा, ट्रीटेड में भी गाऊंगा, अनट्रीटेड में गा चुका हूं। तो चलो शुरू करते हैं जल्दी से बिना कोई बकवास के। ओके चलो। <clears throat> दुनिया के इस संसार में घर बार में पड़ के हो गया था थोड़ा लाचार में, ना कर पा रहा था जिससे करता प्यार में, तैयार न था कोई करने को रोजगार में, उन रिश्तेदारों को देना चाहता हूं आभार में, जिन्होंने दिए मुझे ताने, क्यों बनाता है तू गाने, क्यों नहीं जाता है कमाने, छोड़ बहाना बनाने जाके पैसा कमा ले, थोड़ा घर में बेकार पड़ा कुछ दिन न चलेगा जो रैप का बुखार चढ़ा। क्यों तुम्हारे मन में आए वो मैं क्यों करूं, सारी जिंदगी तिल तिल कर क्यों मरूं, प्रयास बिना परिणाम से क्यों मैं डरूं, सपनों को मेरे लगा पंख उड़ान भरूं, जो भी है करना वो करना है आज, करता हूँ जो उस पे करता हूँ नाज, लिखने का मेरा बस यही है राज, लिखता हूँ वो जो है दिल की आवाज, दिल की आवाज मेरे दिल में दबी थी, आज है गीत जो शब्द कभी थी, मिडिल क्लास की सोच यही थी, सपना था दिल में हकीकत नहीं थी, हकीकत हकीकत बनाई उसी को, डरता था जो कहना पाता किसी को, आज इस गीत में सब कुछ कहा है, जलो या तुम या फिर तुमको खुशी हो, मैं इस तरह ही लिखता रहूंगा, जलते रहो तुम मैं बिकता रहूंगा, राहों पे डालोगे कांटे तुम जितने, मंजिल पे मैं यूं ही बढ़ता रहूंगा, मंजिल ये मेरी आसान नहीं है, हेटर्स पे मेरा कोई ध्यान नहीं है, जड़ जमीनी साखे आसमानी, इसका कोई अभिमान नहीं है। तो भाई लोगों अब सुनी आवाज़, इससे उससे दोनों से मैंने सुना दी और बीच बीच में स्विच कर रहा था, नाम ऊपर लिखा हुआ आ रहा था, तुमने देखा होगा कौन से का नाम, कौन से के साउंड, कौन से की ऑडियो क्वालिटी तुमको अच्छी लगी, वो तुम खुद सुनो और खुद डिसाइड करो मेरे भाइयों। और लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा मैं इस माइक्रोफोन का भी, और उसके साथ में जो है जो ऑडियो क्वालिटी ऑडियो रिकॉर्ड किया हमने उसका भी, और F L, F L project का, एफ एल प्रोजेक्ट का नहीं कराऊंगा मैं, वेव्स में, वेव, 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 वेव में उपलब्ध करा दूंगा तुमको मैं जो दोनों ऑडियो, क्योंकि वेव जो होती है वो अनकम्प्रेस्ड फाइल होती है और उसमें हाई क्वालिटी में तुम सुन पाओगे कौन सा माइक्रोफोन कैसा काम कर रहा है और अपना डिसीजन ले पाओगे। मुझे अच्छा लगा भाई, देखने में भी अच्छा लगता है, क्योंकि देखो ऐसे जो अभी इसको साइड में करता हूँ Audio Technica को, अभी मेरी आवाज़ इससे सुन रहे हो तुम, तो भाई ऐसे जो लगाते हैं ना जब पॉडकास्ट करते हैं, तो ऐसे जो बैठ के और ऐसे जो पॉडकास्ट करने का जो मजा ना भाई, वो मजा मतलब इसी माइक्रोफोन में आता है, क्योंकि ये एक तो सीधा रहता है ना, तो इतना मुंह कवर नहीं करता, सामने से भी करेंगे तो यूं करेंगे सीधा, तो इतना फेस कवर नहीं करता माइक्रोफोन उसमें कैमरा में। लेकिन अगर इसकी बात करें कंडेंसर की, तो कंडेंसर को यूं रखना पड़ता है, तो भाई सारा तो मुंह तो ये कवर कर लेता है, फिर ऐसे मजा भी नहीं आता ना। देखो तुम ऐसे पॉडकास्ट करोगे मजा नहीं आ रहा, इतना, इतना अच्छा फील नहीं आ रहा, मतलब जो, अ, पॉडकास्ट करने का इतना फील नहीं आता। अभी Audio Technica से आवाज़ आ रही है, तो अभी Audio Technica से आवाज़ आ रही है, Audio Technica को साइड में करूँ, इधर कर दिया मैंने, और फिर मैं audio array ले लेता हूँ और फिर देखो यूँ करता हूँ मैं, तो वो फील आता है, वो, वो पॉडकास्ट वाला टिपिकल पॉडकास्ट फील जो भाई वो इसमें आता है और मुझे अच्छा लगता है। ये अभी audio array से आवाज़ आ रही है, तो इसलिए मैंने ये मंगाया। और बाकी इससे गा भी सकते हैं, पॉडकास्ट भी कर सकते हैं, तुम पढ़ाना चाहते हो, टीचिंग वीचिंग करते हो या फिर कुछ भी करते हो यूट्यूब पे, कोई भी कंटेंट क्रिएशन में भाई माइक्रोफोन काम में ले सकते हो, क्योंकि जो नॉर्मल ऑडियो होती है, अभी जैसे मैं नॉर्मल ऑडियो तुमको सुनाऊं तो भाई नॉर्मल ऑडियो तो बहुत ही बुरी आएगी जो अगर तुम अपने फोन से रिकॉर्ड करोगे, लेकिन इन चीज़ों से रिकॉर्ड करते हो बहुत अच्छी आती है। ये पड़ेगा तुम्हें आठ हज़ार रुपये का। और एक बजट, क्योंकि अभी जो ऑडियो टेक्निक अगर मंगाओगे तो भाई उसमें तुमको जो है ऑडियो इंटरफेस चाहिए होगा, एक ऑडियो इंटरफेस का अलग से खर्चा करना पड़ेगा। ढंग की कंपनी का ऑडियो इंटरफेस मंगाओगे तो दस ग्यारह हज़ार तो कम से कम, और सत्रह अठारह हज़ार अगर फोकस राइट का मंगाओगे सत्रह अठारह हज़ार का पड़ता है। लेकिन मैंने जो एक ऑडियो इंटरफेस ऑर्डर किया बहुत सस्ता मुझे दिखा, तो वो तुम्हारे को पड़ जाएगा पाँच छः हज़ार रुपये में मात्र दो चैनल का ऑडियो इंटरफेस। तो उसकी क्वालिटी भाई टेस्ट करने के बाद पता चला कैसी है। तो अगर तुम Audio Technica या कोई कंडेंस वो माइक्रोफोन मंगाना चाहते हो जो एक्सएलआर से कनेक्ट करना चाहते हो, तो ऑडियो इंटरफेस वो बजट हो सकता है और वो अच्छा है नहीं है वो तो टेस्ट करेंगे। बेरिंजर वाला जो मेरे पास पड़ा है मुझे बहुत अच्छा लगता है वो, उसके साथ मैं कंपेयर करके दिखाऊंगा उस ऑडियो इंटरफेस को। तो भाई फिर उस वीडियो का तो इंतजार करना। और ये मैंने एकदम डिटेल तुमको कंपेरिजन करके दिखा दिया कैसा क्या है क्या नहीं है, लेकिन मुझे अच्छा लगता है भाई ये पॉडकास्ट वाले माइक्रोफोन जो है ना, मुझे, मुझे बड़े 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 पसंद है भाई। देखो इस तरीके से बहुत बहुत अच्छा फील आता है इनको देखने में। तो भाई लोगों ये थी आज की वीडियो, और जैसा मैं कहता हूँ बीट बनाते रहो, मजे करते रहो। और माइक्रोफोन कौन से माइक्रोफोन का तुमको रिव्यू चाहिए मेरे को बता देना कमेंट करके, तो मैं उसका भी रिव्यू तुमको करके दे दूंगा भाई लोगों फ्यूचर में, without any doubt, without any problem. Thank you very much for watching the video, bye bye.